इदी शनी प्रीडासे प्रीडित जातक शनी शांती एवं क्रुपा प्राप्ती हेतु इदी पूर्वक चेतन्य एवं प्रानप्रतिष्टित मंत्रसित पारद शनी प्रतीमा को अपने पूजनस्तान में शनीवार को साथित कर उसकी नियमित रूप से पूजा आरादना करें। रात्री में सोते वक्त दूनों आउंकों में असली सुर्मा लगाएं शिनिवार से प्रारंब करके यह प्रयोग नियमित रूप से करें तो निश्चित ही शिनी प्रकोप शांती होता है शिनिवार को काले कुत्ते यवं कोईये को मीटी रोटी डालने से भी शिनी देव अतिप्रसन्न होते हैं स्री वर्ग का सम्मान और आदर करें घर में कोई भी शिवकार्य को प्रारंब करने से पहले स्री का हाथ जरूर लगवाएं रुद्व्यक्ति अवाम अपाही जोंग का आदर करने तता चरन चोकर आशिश लेने से भी शिनी देव पसंद होते हैं किदी कोई स्री शिनी देव को सच्चे मन से अपने ब्राता के रूप में सम्मान दे तो शिनी देव की उस स्री पर विशेश अनुकमपा होती है शिनी श्री अमावास्या के दिन घर तता कार्यक्षेतर की अच्ची तरह से सफाई करें दुलाई करके घर के मुक्यदवार के दूनों और तील का दीपक जलाएं शनेश्चरिय मावास्या के दिन घरीव वा अफाईजों को पुराने वस्त्र काला कंबल तता खाने की वस्तियें एवं चेम्डे के जूते चपल दान में दे शनी शांती है तो असली नीलम अथवा उपरत्न जडित मंत्रसिद्द चैतन्य शनी यंत्र लाकेत को किसी विद्वान जोतिशी से शुप महुर्त में विदिपूर वक निर्मित यवं अविमंत्रित करवा कर घले में धारन करें जिन विक्तियों की कुंडली में शनी के स्थिति ऐसी होकी वे नीलम रत्न धारन नहीं कर सके तो योग यजोतिशी से कुंडली का सूख्ष्म विश्लेशन करवा कर तता जोतिशी ये पराम अर्शान सार उपयुक्त वजन का उपर उत्न धारन करने इस पर भी जातक के अथवा सरसों का तेल चड़ाएं शनिवार के दिन खाले रंग के वस्त दारन करे येवं चेनी के अश्टोत्र नामों का सस्वर उच्चारन करे चेनी कृपा शीग्र प्राप्त होगी प्रत्येग शेनवार सरसों के तेर से रोटी चिपड़कर खाले कुट्टे को किलाएं यवं बंदरों को चिने किलाएं मंतरसिद चैतन्य असली खाले गोडे की नाल को शेनिप पुष्य योग अतवा शेनिवार के दिन अपने घर, लुकान, आफिस या फैक्टरी के मुक्यद्वार की छोकट पर स्तापिट करने से आश्चर्य जनक लाब होता है प्रत्येक शिनवार की रात्री में मंतरसिद चैतन्य खाले हकीक की माला से खाले कंबल पर बैटकर शिनी बीज मंतर का ज़्यादा से ज़्यादा संक्या में जब करने से शिनी की कुपा प्राप्त होती है फिरी शनी पीड़ा से मुक्ति प्राप्ती का प्रत्य उपाई निश्वल होता दिकाई देतो इसी योग्य त्रांत्रिक से गोपनी रूप में शनी शान्त की अनुष्टान करावें हन्मान जी के बक्तों को शनी देव कोई पीड़ा नहीं पहुंचाते अथा नियमित रूप से बजरंग बान संकट मोचन हन्मान आश्टाग तता हन्मान चारी सा का बक्ती भाव से फार्ट करने वालों पर शनी देव प्रसंद रहते हैं